हेलो फ्रेंड्स, आइए आज यूपी बोर्ड क्लास बारह के लिए जो है बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट निबंध जो है बताने जा रहा हूँ, जो कि इस वर्ष पूरी संभावना है कि ये तेईस में भी आया था, बाईस में भी आया था, इसके पहले भी कई बार आते रहे हैं। तो ये निबंध है my plans for future. My plans करके योर प्लान्स भी आ सकता है, या यही निबंध इस नाम से आता है your ambition, A M B I T I O N, your ambition of life, यानी आपके जीवन की एम्बिशन माने होता है उद्देश्य या महत्वाकांक्षा या अभिलाषा, आपके जीवन की अभिलाषा यानी अपने जीवन में आप क्या होना चाहते हैं, यानी कि आपके भविष्य की क्या योजना है, बात एक ही चीज़ है। या फिर यही निबंध आता है your aim of life, aim of life या पर्पज ऑफ लाइफ भी आ सकता है, जीवन का उद्देश्य, ठीक। और इन सारे नामों से आता है तो आपको इस ज़रूर आपको याद करना चाहता है चाहिए। और ऐसे भी आ सकता है your what do you want to be after passing your examination, आप परीक्षा पास करने के बाद क्या होना चाहते हो, तो ये सभी नामों से आ सकता है। तो लेकिन ज़्यादा करके ambition of life, aim of life या प्लान्स फॉर फ्यूचर, इन नामों से आता है। तो चलिए देखते हैं प्लान्स फॉर फ्यूचर के नाम से जो आपके एक्सीलेंट में दिया है, नई एक्सीलेंट में प्लान्स फॉर फ्यूचर के नाम से दिया है, पुराने में aim of life, ambition of life भी आ, नाम करके दिया था। तो इसलिए आप इसको ज़रूर तैयार कर लेना, एक्सीलेंट बुक में है, हर किताब में ये दिया है। तो मैं इसके हिंदी बता दे रहा हूँ ताकि आपको जो है परीक्षा में आपको देखिए ऐसे आ जाएगा, प्लान्स फॉर फ्यूचर के ऊपर कह रहे हैं कि आर्टिकल लिखो, और ये सौ से डेढ़ सौ वर्ड में आएगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। Future is an imaginary time, भविष्य एक काल्पनिक समय होता है। इस तरह से आपको मतलब इसके बारे में बताना है, आप कहानी की तरह दिमाग बैठा लीजिए, इसमें क्या क्या लिखना है, क्या किस टॉपिक को बताना है, तो आराम से आप लिख लेंगे। यानी कि भविष्य में आप जो भी होना चाहते हो, आप आर्मी अफसर होना चाहते हैं तो सैनिक होना चाहते हो, फौजी होना चाहते हो, जो भी उसको बता दो, या फिर डॉक्टर होना चाहते हो, टीचर होना चाहते हो, ठीक है, चाइल्ड डॉक्टर होना चाहते हो, पीडियाट्रिशियन, ठीक है, ये चीज़ हो सकते हो, ठीक है, और डर्मेटोलॉजिस्ट होना चाहते हो, मतलब स्किन रोग विशेषज्ञ होना चाहते हो, जो भी होना चाहते हो आप वही बता दो, ठीक। तो इसको आपको बता देना है इसमें। तो चलिए इसमें क्या कि आप आर्मी के हिसाब से बताया गया है तो आपके एक्सीलेंट में, तो अब मैं इसको बता दे रहा हूँ, आप चाहे यही लिख दीजिए या अपने हिसाब से इसमें थोड़ा चेंज भी कर सकते हो, आप दूसरा एम अपना बताना चाहते हो तो, ठीक है। Future in is an imaginary time, भविष्य एक काल्पनिक समय होता है, वेयर ह्यूमन बींग्स और स्टोर, जहाँ पर ह्यूमन बींग्स माने मानव प्राणी स्टोर देयर ड्रीम्स, अपने सपनों को स्टोर माने इकट्ठा करते हैं, and help hopes of their life, और अपने जीवन की आशाओं, जहाँ पर मानव प्राणी अपने सपनों और अपने जीवन की आशाओं को क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं। सिमिलरली माने उसी प्रकार से I have a quite Quite a few plans, मेरे पास भी क्वाइट माने बिल्कुल, ए फ्यू माने कुछ, प्लान्स माने योजनाएँ हैं, ड्रीम सपने हैं, अबाउट my future मेरे भविष्य के बारे में। I will work hard, मैं कठिन परिश्रम करूँगा, एंड अचीव माई गोल्स, और अपने उद्देश्य को अचीव माने प्राप्त करूँगा। माई होप्स, मेरी आशाएँ, विल ब्लूम माने खिलेंगी, विल इनटू रियलिटी माने वास्तविकता में, आ, मेरी आशाएँ वास्तविकता में खिलेंगे। And my dreams will come true, और मेरे सपने सच सच होंगे। Since my father is in army, in the army, क्योंकि मेरे पिताजी आर्मी में हैं, फौज में हैं। I have always admired and respected him, मैं हमेशा उनकी प्रशंसा किया हूँ और रिस्पेक्ट और सम्मान किया हूँ। ही इज़ माई आइडियल, वह मेरे आदर्श हैं। वन डे, एक दिन, I will walk after him on his path to the battle ground. I will walk after him माने मैं उनके पीछे ही चलकर जाऊँगा, ऑन his path उनके रास्ते पर, टू द बैटल ग्राउंड माने युद्ध के मैदान में, युद्ध भूमि में चाहेगा तुम। एक दिन मैं उनके पीछे चलकर उनके युद्ध भूमि में उन्हीं के रास्ते पर उनके पीछे चलकर जाऊंगा, मतलब उनके अनुसरण करके युद्ध भूमि तक जाऊंगा। आई विल फाइट दोज, मैं उनसे लड़ूंगा, who are threatening my native land, जो मेरी मातृभूमि के नेटिव लैंड माने मातृभूमि को थ्रेटनिंग माने डरा रहे हैं, धमका रहे हैं, खतरा पैदा कर रहे हैं। Now in I am in my intermediate classes, अब अब मैं अपने इंटरमीडिएट क्लास में हूँ। Along with my academic study, अपने शैक्षिक अध्ययन के साथ साथ, माने उसे स्कूल की वही अध्ययन या शैक्षिक अध्ययन के साथ साथ, I have joined N C C in my school, मैं अपने स्कूल में एन सी सी को क्या किया हूँ, ज्वाइन किया हूँ। ठीक है, एक बात ध्यान देना कि इसमें मतलब आर्मी के हिसाब से बताया जा रहा है, यही एक्सीलेंट में पुरानी किताब आपके पास होगी तो उसमें डॉक्टर के हिसाब से बताया गया कि मैं भविष्य में डॉक्टर होना चाहता हूँ, तो आप उसको भी लिख सकते हो, कोई टेंशन नहीं लेने का। और मैं डॉक्टर वाली वीडियो भी बनाया था इसके पहले वाले सत्र में, तो आप अगर उसको याद किए हैं तो आप उसको भी लिख सकते हैं, कोई आपको बहुत ज़्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है कि आप यही याद करिए, नहीं तो आप चाहे इसको भी याद कर सकते हैं अगर आप उसको नहीं याद किए। तो और इसमें आप बता सकते हो कि मेरा डॉक्टर बनने की बहुत इच्छा थी, सेवा करने की रोगियों की, और पैर घर में सबकी फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करने की भी, जो गरीब हैं उनकी भी बड़े ख्वाहिश थी, तो ये सब मेरे सपने पूरे हो जाएंगे, मैं स्पीड स्पीड से रिकवर करूँगा, रोगियों को इस सेवा करूँगा, ये मेरी अभिलाषा। तो आप इस तरह से थोड़ा सा चेंज भी कर सकते हैं, आपकी इच्छा। तो ये क्लास बारह के लिए स्पेशली है, ग्यारह में जो है बच्चे उनको भी तैयार कर लेना चाहिए। हाँ, तो the training of N C C, N C C का ट्रेनिंग माने प्रशिक्षण है, स्टार्ट मी मुझे to develop the, has taught me माने मुझे सिखाया है, टू डेवलप विकसित करने का, द पर्सनालिटी माने व्यक्तित्व को, of an aware young man, एक अवेयर माने सचेत या जानकार होना, एक सचेत युवक के व्यक्तित्व को विकसित करना मुझे सिखाया है। यूनिटी माने एकता एंड डिसिप्लिन और अनुशासन is the main theme of this training, इस प्रशिक्षण का मेन थीम माने मुख्य विषय वस्तु है।
I am doing my best, मैं अपनी तरफ से सबसे अच्छा कर रहा हूँ, मतलब भरसक प्रयास कर रहा हूँ। To attain C certificate of N C C, N C C के सी सर्टिफिकेट को मैं जो है प्राप्त करने का भरसक प्रयास कर रहा हूँ। डूइंग माई बेस्ट माने भरसक प्रयास कर रहा हूँ। टू अटेन प्राप्त करने का सी सर्टिफिकेट ऑफ एन सी सी का सी सर्टिफिकेट, ये सी सर्टिफिकेट एक ग्रेड होता है जिसे सी डी एस एग्जाम पास करने पर मिलता है, तो उससे रिलेटेड है। और कंबाइंड डिफेंस सर्विस के तहत तो एन सी सी का सी सर्टिफिकेट प्राप्त करने का, अटेंडेंस प्राप्त करने का मैं भरपूर प्रयास कर रहा हूँ। Which is the, which is of a great value, जिसका एक अत्यधिक वैल्यू होता है, ग्रेट वैल्यू माने अत्यधिक महत्व होता है। I am also attending camp, camps of state level, मैं राज्य स्तर का, स्टेट लेवल राज्य स्तर का कैंप, कैंप भी अटेंड, अटेंडिंग माने, अ, अटेंड कर रहा हूँ, मतलब उसमें उपस्थित हो रहा हूँ। And I am making my preparation, और मैं अपनी मेक प्रिपरेशन, मेकिंग माई प्रिपरेशन अपनी तैयारी कर रहा हूँ for the Republic Day parade, Republic Day के परेड के लिए भी, ठीक है, गणतंत्र दिवस की जो सलामी होती है उसके लिए भी तैयारी कर रहा हूँ। आफ्टर डूइंग माई ग्रेजुएशन, अपना ग्रेजुएशन करने के बाद I will take N D A examination, मैं एन डी ए एग्जामिनेशन दूंगा। टेक एग्जामिनेशन माने तो परीक्षा देना, ठीक है, ध्यान देना। और गिव एग्जामिनेशन माने परीक्षा लेना होता है, तो इसमें थोड़ा सा स्पेल इस तरह से होता है। और एन डी ए मतलब नेशनल डिफेंस अकादमी। अब, अब मैं जो है एन डी ए परीक्षा दूंगा। And I will surely succeed in it, और मैं निश्चित रूप से इसमें क्या होऊंगा, सफल होऊंगा। As an ideal army man, एक आदर्श आर्मी मैन, फौजी आदमी के रूप में आई विल फॉलो, मैं अनुसरण करूंगा द इंस्ट्रक्शंस वन निर्देशों का ऑफ माई सीनियर्स, अपने वरिष्ठ, अपने वरिष्ठ, वरिष्ठ के, वरिष्ठ जो हमारे सीनियर हैं, सीनियरों का निर्देशों का मैं पालन करूंगा, अनुकरण करूंगा, चाहे फॉलो मीन्स अनुसरण करना है, पालन करना। And I will, and will always remain ready, और मैं हमेशा रेडी रहूँगा, तैयार रहूँगा to fight against the internal and external enemies of my country. To fight लड़ने के लिए, अगेंस्ट माने खिलाफ, इंटरनल आंतरिक एंड एक्सटर्नल बाहरी, एनिमीज शत्रुओं ऑफ माई कंट्री अपने देश के, और मैं अपने देश के आंतरिक और बाहरी शत्रुओं के खिलाफ जो है लड़ने के लिए भी हमेशा तैयार रहूँगा। आई विल हेल्प, मैं सहायता करूँगा, एंड सर्व और सेवा करूँगा माई कंट्री अपने देश की, मैन माने कंट्री मैन माने वही देशवासियों, मैं अपने देशवासियों की सहायता करूँगा और उनकी सेवा करूँगा। If there is any natural disaster in my country, यदि मेरे, अ, देश में कोई नेचुरल माने प्राकृतिक डिजास्टर माने आपदा, यदि मेरे देश में कोई प्राकृतिक आपदा आ जाएगा तो मैं क्या करूँगा, अपने देशवासियों की सहायता करूँगा और उनकी सेवा करूँगा। आई विल बी रेडी, मैं तैयार रहूँगा टू स्टेक माई लाइफ, अपने ज़िंदगी को दांव पे लगाने का, स्टेक माने दांव पे लगाना या बाजी लगाना, फॉर माई कंट्री अपने देश के लिए, मैं अपने देश के लिए अपनी जान को भी दांव पे लगाने के लिए तैयार रहूँगा। हाउएवर फिर भी if I am retired after a certain age, यदि मैं रिटायर्ड मैं सेवानिवृत्त हो जाऊँ आफ्टर ए सर्टेन एज, एक निश्चित उम्र, एक निश्चित उम्र के बाद अगर मैं रिटायर हो जाऊँगा, सेवानिवृत्त हो जाऊँगा, I will settle in my village, तो मैं अपने गांव में ही सेटल माने बस जाऊँगा, विथ माई फैमिली अपने परिवार के साथ।
And do my family work, और अपना फार्मिंग वर्क और अपना खेती का काम करूँगा। This will strengthen, यह स्ट्रेंथ माने मजबूत करेगा, द इकोनॉमिक कंडीशन, आर्थिक दशा को, ऑफ माई फैमिली, अपने परिवार को। यह मेरे परिवार की आर्थिक दशा को मजबूत करेगा, as well as of my country, और अपने देश की। यह मेरे परिवार और मेरे देश की आर्थिक दशा को मजबूत करेगा। My family will feel proud of me, मेरा परिवार जो है मुझ, मुझ पर गर्व महसूस करेगा। सो माई एम इज, इसलिए मेरा उद्देश्य है to be an army man, एक फौजी आदमी होने का उद्देश्य है, एंड then ए फार्मर, और फिर एक किसान होने का, का जो है मतलब मेरा क्या है उद्देश्य है। तो इस तरह से आप इसको याद कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, 99.9% इंपॉर्टेंट है इस वर्ष आने के लिए, तो इसलिए आप इसको ज़रूर तैयार कर लेना। किसी न किसी सेट में आ जाएगा भाई, 6-7 सेट होते हैं, अब आपकी किस्मत रहेगी तो आपके ही सेट में आ जाएगा, तो इसलिए आप ज़रूर इसको याद कर लीजिएगा। और इसके अलावा जो बहुत इंपॉर्टेंट है मैं वही कवर करूँगा, और मैं बहुत इंपॉर्टेंट जो लेटर या एप्लीकेशन है मैं उसको भी बताऊँगा अगली वीडियो में। तो इसलिए आप चैनल पर नए हैं तो जुड़े रहिए और सब्सक्राइब करके घंटी दबा कर रखिए, ताकि जैसे वीडियो अपलोड करूँ तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। हाँ, और अगर आप 2022 और 23 में जितने सेट आए हैं ग्रामर के, अगर आप उनको जो है देखना चाहते हैं वीडियो, तो आप मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो आप सारे सेट जो है वहाँ से देख लीजिए, या यूपी बोर्ड क्लास 12 इंग्लिश 2024 के नाम से प्लेलिस्ट है, वहाँ से देख लीजिए। ये एक्सीलेंट ग्रामर पूरा पढ़ना चाहते हैं तो आप पूरा उसके लिए भी प्लेलिस्ट है, आप एक्सीलेंट ग्रामर क्लास 12 के नाम से उसको ज़रूर देख लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video.